हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने channel में जिसका नाम है क्रिकेट एक्सपर्ट। तो अभी हम बात करने वाले हैं इंग्लिश टी ट्वेंटी ब्लास्ट में होने वाले आज के दूसरे मुकाबले की। पहला मुकाबला मैं कवर नहीं कर पाया, थोड़ा बिजी था, पर आपको बोला था दोनों में से कोई एक मुकाबला कवर करूंगा, तो दूसरा मुकाबला मैं यहाँ पर कवर कर रहा हूँ। Lancashire और Yorkshire के बीच में मुकाबला होने वाला है। Yorkshire ने आठ मुकाबले खेले हैं, उसमें दो ही जीते हैं और दो इनके रहे रद्द। तो यहाँ पर अगर आप Lancashire की बात करो तो Lancashire ने सात मुकाबले खेले हैं, उसमें चार जीते हैं, दो रहे रद्द और एक हारे हैं। तो बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस अभी तक पूरे के पूरे टूर्नामेंट में इनकी रही है, सिर्फ और सिर्फ एक मुकाबला हारे हैं। Yorkshire के खिलाफ जो पिछला मुकाबला भी इनका हुआ था वो भी ये जीत कर आए हैं। तो अभी जो हम यहाँ पर दोनों टीम्स के पिछले एक एक मुकाबले और पिछला जो हेड टू हेड हुआ था वो देख लेंगे। उसके बाद यहाँ पर मैं आपको team बता दूंगा, प्लस आपको अपडेटेड team Telegram पर मिल जाएगी। Telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी जो हम यहाँ पर वीडियो शुरू करते हैं। Lancashire और Yorkshire के अगर मैं पिछले मुकाबले की बात करूं जो इनका हेड टू हेड हुआ था, Lancashire का ये आखिरी ही मुकाबला था। इसके बाद जो है अब ये आज जो है फिर इसी की team के खिलाफ खेलने वाले हैं। तो ये आपको देख के चलना है कि पिछले मुकाबला भी Yorkshire के खिलाफ हुआ, ये मुकाबला भी इनका Yorkshire के खिलाफ ही हो रहा है। Yorkshire ने इसके बाद एक मुकाबला खेला है, फिर उसके बाद यहाँ पर Lancashire के खिलाफ हमें खेलती हुई दिखेगी। यहाँ पर अगर आप देखो ये डेविस अभी मतलब पिछले मुकाबले में इतना बढ़िया परफॉर्म नहीं कर पाए, पर इनके पास कंसिस्टेंसी बहुत है, इस प्लेयर के पास बहुत बढ़िया आपको परफॉर्म करके दे रहा है। लिविंगस्टोन सत्रह रन, क्रॉफ्ट ने जो है सत्ताईस रन बनाए हैं, डेन विलास आपके लिए चवालीस रन इसने पिछले मुकाबले हमारे। फिर उसके बाद रॉब जोन्स की अगर मैं बात करूँ थर्टी एट रन इसने मारे हैं। यहाँ पर अगर आप इनकी बॉलिंग डिपार्टमेंट भी देख लो तो बॉलिंग डिपार्टमेंट तीन विकेट जो है ल्यूक वुड ने चटकाए थे और यहाँ पर मैथ्यू ने तीन विकेट चटकाए, एक विकेट डैनी ने चटकाई, एक विकेट टॉम ने और एक विकेट लिविंगस्टोन ने। लिविंगस्टोन आपको बढ़िया परफॉर्म करके दे रहा है, आपको बॉलिंग भी करवा के दे रहा है, बैटिंग भी करवा के दे रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट पिक है। उसके बाद Yorkshire की अगर मैं बात करूँ, हैरी ब्रुक आपके पास सत्रह रन, फिर उसके बाद ए लिथ आपके पास है छत्तीस रन, फिर उसके बाद डेविड मलान आपके पास सत्ताईस रन, उसके बाद अगर मैं बात करूँ आपके पास चौबीस रन जो बनाए विल फ्रेन ने बनाया। डेविड मलान आपको पता है कितनी बढ़िया फॉर्म में था अभी जो इनकी सीरीज़ हुई है इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया, और उससे पहले अगर मैं बात करूं पाकिस्तान वाली सीरीज़ में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस मलान ने दी, यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया वाली सीरीज़ में तो था नहीं। उसके बाद यहाँ पर अगर मैं बात करूँ हमारे पास विल फ्रेन है, चौबीस रन इसने मारे। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास टाटसॉल हैं जिसने अट्ठारह पंद्रह रन मारे। अब अगर इनकी बॉलिंग डिपार्टमेंट की बात करो, Yorkshire की बॉलिंग डिपार्टमेंट की बात करो तो बेन कोड आपके पास है एक विकेट, उसके बाद मैथ्यू एक विकेट और उसके बाद जॉर्डन थॉम्सन एक विकेट। पिछले मुकाबले में इनकी परफॉर्मेंस बढ़िया नहीं रही Yorkshire की, और Yorkshire की अगर आप ओवरऑल परफॉर्मेंस भी देखो ना तो बॉलर्स की इतनी बढ़िया नहीं रह रही है। बैट्समैन कुछ कर भी रहे हैं पर बॉलर इतना बढ़िया नहीं कर रहे हैं। Yorkshire की अगर मैं पिछला मुकाबला जो इनका रहा उसकी अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर अगर आप देखो Yorkshire ने जो है दस विकेट चटकाए, पर फिर यहाँ पर इनके बैट्समैन इतना बढ़िया नहीं कर पाए। यहाँ पर अगर आप देखो इनकी बॉलिंग डिपार्टमेंट अगर मैं आपको बताऊँ तो बेन कोट्स ने एक विकेट चटकाई, ए लित ने दो, फिर उसके बाद ओलिवर ने दो विकेट चटकाई, जॉर्डन ने यहाँ पर दो विकेट चटकाई, उसके बाद जैक शट ने यहाँ पर एक विकेट चटकाई। यहाँ पर आपको पूरी की पूरी बॉलिंग डिपार्टमेंट आपको दिखा चुका हूँ। जॉर्ज हिल ने यहाँ पर बॉलिंग करवाई, पर पूरे ओवर नहीं करवाए। यहाँ पर जो है सामने वाली टीम उन्नीस पॉइंट तीन ओवर में ही ऑल आउट हो गई थी। अब जो आखिरी हुआ था वो रन आउट हुआ था, तो ये देख लो, कहीं ये सोचो कि भैया तीन ओवर में यहाँ पर विकेट तो है नहीं तो वो आउट कैसे हुआ, तो वो रन आउट हुआ था। अब यहाँ पर अगर मैं बॉलिंग डिपार्टमेंट और बैटिंग डिपार्टमेंट की बात करूँ Yorkshire की, तो यहाँ पर ए लिथ आपके पास है, फिर उसके बाद हैरी हैं, दोनों प्लेयर आपको ओपन करके देंगे। ए लिथ आपको ग्यारह रन इसने मारे, फिर उसके बाद मलान जीरो रन, पीछे मुकाबले में मलान बिल्कुल ही फ्लॉप रहा। टाटा सॉल दस रन, फिर उसके बाद विल फ्रेन ने अट्ठाईस रन मारे, फिर उसके बाद जॉर्ज हिल ने चौदह, फिर उसके बाद जे थॉमसन ने ग्यारह रन मारे। उसके बाद अगर आप बात करो बेन कॉर्स ने चार रन, फिर उसके बाद ओलिवर ने आठ रन बनाए। यहाँ पर आप पिछले दो मुकाबले हम Yorkshire के देख चुके हैं। Lancashire के पिछले मुकाबले की अगर मैं बात करूँ, मतलब एक तो हो गया जो इसने हेड टू हेड खेला था Yorkshire के खिलाफ, उससे पिछले मुकाबले की अगर मैं बात करूँ Lancashire की, तो उससे पीछे अगले मुकाबले की अगर मैं बात करूँ Lancashire अपना मुकाबला वो हार कर आ रहे हैं। यहाँ पर अगर आप देखो Lancashire एलेक्स डेविस ने 18 रन मारे, फिर उसके बाद लिविंगस्टोन ने तैंतीस और कीटंग जेनिंग्स ने तैंतीस रन यहाँ पर मारे। उसके बाद क्रॉफ्ट ने 37, डेन विलास ने इकतीस। अब इसके ऊपर ना playing 11 के ऊपर बहुत ज़्यादा टिकती है टीम, क्योंकि कुछ प्लेयर्स खेलेंगे कुछ नहीं खेलेंगे, बड़े बड़े प्लेयर हो भी सकता है खेलें या ना भी खेलें, तो वो आपको देख के चलना है। अपडेटेड टीम आपको मैं Telegram पर हाँ Telegram पर प्रोवाइड करवा दूंगा। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ लिविंगस्टोन दो विकेट इसने चटकाई, उसके बाद पी एस पार्कसन ने एक विकेट चटकाई, उसके बाद स्टीव क्रॉफ्ट ने एक विकेट चटकाई, सिर्फ और सिर्फ चार विकेट चटकाई सामने वाली टीम की नॉर्थ नॉटिंघमशायर की। तो यहाँ पर अगर आप देखो तो ज़्यादा बढ़िया बॉलिंग डिपार्टमेंट उससे पीछे मुकाबले में नहीं रही। Yorkshire के खिलाफ ये मुकाबला जीत कर आ रहे हैं, अब Yorkshire के खिलाफ ही इनका मैच है, तो यहाँ पर एक पॉजिटिव पॉइंट है। अब यहाँ पर अगर मैं टीम की बात करूँ तो टीम की बात करने से पहले जिन भाई ने अभी तक Telegram Channel ज्वाइन नहीं करा, Telegram Channel ज्वाइन कर लो। जिन भाई ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं करी है, चैनल सब्सक्राइब नहीं करा, दोनों काम कर लो, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर। यहाँ पर अगर आप देखो ए डेविस और डेन विलास दोनों प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है, तो दोनों रखना चाहो तो दोनों रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। टाटा सोल आपको थोड़ा नीचे आता हुआ दिख रहा है छठे सातवें नंबर पर, पर परफॉर्म कर रहा है ये प्लेयर। डेविस के अगर आप पॉइंट्स भी देखना चाहो, मतलब अभी तक क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा, वो यहाँ पर आप देख सकते हो। भैया पिछले भी मुकाबले में ये ड्रीम टीम में आया, आपको बहुत बढ़िया परफॉर्म करके दे सकता है। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ जो इनका बिल ट्रॉफी भी हुआ था ना, उसमें मैंने कुछ मैचेस इनके कवर करे थे और वहाँ पर भी इसने बहुत बढ़िया परफॉर्म करा। आप देखो आप डेन विलास पॉइंट्स तो आपको लाकर दे, ड्रीम टीम में पिछले ही मुकाबले में आया, वो आपको देखने वाली बात है। पॉइंट्स के हिसाब से ज़्यादा तो ले सकते हो। टाटा सॉल की अगर मैं बात करूँ तो टाटा सॉल आपको आ, आ रहा है, मतलब लगभग लगभग आई जाता है ड्रीम टीम में। और वो आ क्यों रहा है?
क्योंकि पूरी पर आता है, बीस तीस रन मार जाता है और उस हिसाब से जो है ड्रीम टीम बना जाता है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ विल फ्रेन एक बहुत इंपॉर्टेंट पिक है, बहुत बढ़िया आपको परफॉर्म करके दे सकता है। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ बस कीटिंग जेनिंग्स एक इंपॉर्टेंट पिक, अगर आप देखो टेस्ट मैच में ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करता है as compare to one day और टी ट्वेंटी, तो ये आपको देख के चलना है। अगर आप रखना चाहो रख सकते हो, मैंने भी रखा है अभी के लिए अपनी टीम में। उसके बाद अगर मैं बात करूँ हमारे पास जो है टी कॉलर है, अगर खेलता है ये प्लेयर तो पीछे दो मुकाबले में नहीं खेल रहा है तो अभी के लिए ड्रॉप कर देते हैं इस प्लेयर को, पर अगर खेलता है ना तो आप इस प्लेयर को ट्राई कर सकते हो। डेविड मलान आपके पास एक इंपॉर्टेंट पिक है जो टी ट्वेंटी एस में बहुत बढ़िया परफॉर्म करके आया है। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ जो रूट, तो जो रूट अभी के लिए पिछले मुकाबले कुछ नहीं खेला है, किस लिए नहीं खेला आपको पता है, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का जो टूर्ना उसमें था तो टी ट्वेंटी ओ डी आई इसमें था ये, इस वजह से नहीं खेला जो रूट। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ हमारे पास ए लिथ हैं, ए लिथ यहाँ पर आपको बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है। उसके बाद लिविंग स्टोन आपके पास एक इंपॉर्टेंट पिक है, एच ब्रुक्स, जे थॉम्सन और एस क्रॉफ्ट, चार में से तीन प्लेयर आपको लेने हैं। नीचे के प्लेयर्स की अगर मैं बात करूँ तो डेविड विली बहुत कम चांसेस हैं कि यार ये खेलेगा। उसके बाद अगर मैं बात करूँ हमारे पास डी लैम्ब है, डी लैम्ब भी आपको खेलता हुआ दिख रहा है, कंसिस्टेंसी से खेल रहा है, परफॉर्म नहीं कर रहा है। उसके बाद मार्क पार्कसन आपके पास है, फिर उसके बाद टी बेली आपके पास है, उसके बाद एम फिशर आपके पास, अगर आप ट्राई करना चाहो बी कॉर्ड भी ट्राई कर सकते हो, बी कॉर्ड भी एक इंपॉर्टेंट पिक रह सकता है हमारी टीम के लिए। अब यहाँ पर अगर आप देखो ना तीसरा बॉलर बहुत ज़्यादा बटा पड़ा है, तीस थर्टी एट परसेंट यहाँ पर बी कॉर्ड को लिया, thirty three percent M Fisher को लिया, और ये तीसरा बॉलर ही है जो थोड़ा बहुत डिफरेंस आपके लिए क्रिएट करेगा। डी ओलिवर आपके पास हैं, फिर उसके बाद यहाँ पर टी हार्टली हैं जैसे छब्बीस परसेंट लोगों ने लिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि कितनी ज़्यादा, मतलब थर्ड बॉलर के लिए सिलेक्शन कितनी ज़्यादा बटी हुई है। तो यही हमारे लिए एक पॉजिटिव भी है और ये हमारे लिए नेगेटिव भी है, तो ये आपको देख के चलना है। यहाँ पर जो अभी टीम अपडेट करी है आपके सामने उसकी अगर मैं बात करूँ तो कैप्टन यहाँ पर ये लिथ हैं, वाइस कैप्टन यहाँ पर ये डेविस हैं। उसके बाद यहाँ पर अगर मैं बात करूँ हमारे पास कीटिंग जेनिंग है, फिर उसके बाद डब्ल्यू फ्रेन है, फिर उसके बाद डेविड मलान है, फिर उसके बाद स्क्रॉफ्ट है, जे थॉम्सन है, फिर उसके बाद एच ब्रुक्स है, पार्कसन है, टी बेली है और उसके बाद एम फिशर है। पूरी की पूरी टीम आपके लिए हेड टू हेड फेवरेबल है, स्मॉल स्मॉल लीग में आपको बढ़िया परफॉर्म करके दे सकती है। उसके बाद यहाँ पर दूसरी टीम की अगर मैं बात करूँ, देखो जो रूट के खेलने के बहुत कम चांसेस हैं, पर जो न्यूज़ आई है ना उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि जो रूट खेलेगा, तो इसीलिए यहाँ पर जो रूट मैंने पिक करा है, एज अ कैप्टन रखा हुआ है मैंने जो रूट। यहाँ पर वाइस कैप्टन की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर जो है ओलिवर मैंने वाइस कैप्टन रखा है, डेविस है, फिर उसके बाद फ्रेन है, फिर उसके बाद डेविड मलान है, लिविंगस्टोन है, स्क्रॉफ्ट है, जे थॉम्सन है, एलिथ है, टी बेली है, उसके बाद बी रोड है। ये पूरी की पूरी टीम आपको बहुत बढ़िया परफॉर्म करके दे देगी। Small grand league, small grand league favourable team है। जो रूट अगर खेलता तो बढ़िया, नहीं खेलता तो हम यहाँ पर ड्रॉप कर देंगे। अपडेटेड टीम आपको Telegram पर मिल जाएगी। तीसरी टीम की अगर और आखिरी टीम की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर जो कैप्टन है ए डेविस है, वाइस कैप्टन यहाँ पर पार्कसन है, आर जॉन्स है, फिर उसका डब्ल्यू फ्रेन है, जो रूट है, लिविंगस्टोन है, फिर उसका एलवुड है, फिर उसके बाद यहाँ पर एलिथ है, टी बेली है, फिर उसके बाद बी कॉड और डी डी ओलिवर। ये पूरी की पूरी टीम आपको बहुत बढ़िया परफॉर्म करके दे देगी ग्रैंड लीग में। ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है, अपडेटेड टीम आपको Telegram पर मिल जाएगी। तीन टीम्स आपको प्रोवाइड करवा चुका हूँ, कोई भी अपडेट होगा वो आपको Telegram पर मिल जाएगा। Telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।